अयोध्या की महिमा तो खुद प्रभूश्री राम ने कही है जन्म भूमी ममा पुरी सुहावने अयोध्या सिर्फ एक नगर नहीं है अयोध्या जीवन है अयोध्या सभ्यता है अयोध्या इस महान देश की संस्कृति और दैनिक जीवन के मूल में है ये प्रभु श्री राम की अयोध्या है, ये सब्त पुरियों में प्रथम इस महान देश की अयोध्या है 5 अगस्त 2020 को श्री राम मंदिर भूमी पूजन के बाद अपने उद्बोधन में माननिय प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोधी जी ने कहा था कि राम काजु की नहे बिनू मोही कहा विश्राम यही ध्ये वाक्य बना श्री राम मंदिर और अयोध्या के सुन्दरी करण से जुड़े हुए हर एक व्यक्ति का अयोध्या विजन के अंतरगत 37 विभागों की 30,000 करोड रुपए से भी अधिक की 178 पर्योजनाओं का लक्ष एक ही है प्रभूश्री राम की नगरी अयोध्या पूरे विश्व में अतुलनीय हो 821 एकड में बने और 200 मीटर लंबे और 45 मीटर चोड़े रनवे के साथ पूरी सजधज के साथ तयार हो चुका है महार्शी वालमिकी अंतरराष्ट्रिय हवाई अड़ा अयोध्या धाम इस एरपोर्ट के पहले चरण को 1450 करोड रुपए की लागत के साथ तयार किया गया है और अभी इस एरपोर्ट में सालाना 10 लाख हवाई यात्रियों को संभालने की क्षमता है एरपोर्ट की टर्मिनल बिल्डिंग का आगे का हिस्सा अयोध्या में तयार किये गए श्रीराम मंदिर की वास्तु कला को दर्शाता है और टर्मिनल बिल्डिंग के अंदरूनी हिस्सों को भगवान श्रीराम के जीवन को दर्शाने वाली स्थानीय कला पेंटिंग से सजा वहीं अयोध्या धाम जंक्षन रेलवे स्टीशन श्रीराम मंदिर की जलक के साथ श्रद्धालूओं को एक सुखद अनुभव देने के लिए तैयार है। पूरे अयोध्या में सटकों का चोड़ी करण और सुंदरी करण के साथ साथ अयोध्या के पवित्र घाट और गुंडों का सुंदरी करण इन्हें एक अलावकिक रूप प्रदान कर रहे हैं। मुक्तिधाम, 33 से अधिक पार्कों का सुंदरी करण और सुलेड वेस्ट मैनेजमेंट की उतक्रिष्ट सुविधा की गई है। अयोध्या के चारों ओर रिंग रोड का निर्माण, जगय जगय पर रेलवे ओवर ब्रिज और अन्य शहरों से सडक मार्ग से आने के लिए राज मार्गों को चार लेन बना कर सुगम व्यवस्था की गई है। श्रद्धालूं और परियटकों की अयोध्या यात्रा की परिकल्पना करते हुए नगर में प्रवेश से लेकर उनके अयोध्या प्रवास की अवधी के हर क्षण, हर कदम पर उन्हें उच्च स्तरीय सुविधा देने के लक्ष के साथ तयार है अयोध्या। श्रीराम आनबान है, श्रीराम हिंदुस्तान है, तयार है अयोध्या, पधारिये आहवान है, पधारिये आहवान है।